तो क्या चिराग पासवान ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और गृह मंत्री अमित शाह की बात मान ली? क्या चिराग पासवान ने अपने चाचा के लिए हाजीपुर लोकसभा सीट को छोड़ दिया? अब इन तमाम चीजों पर लगातार चर्चा चल रही है। चर्चा तब से चल रही है जब चिराग पासवान ने जमुई में जाकर कहा कि जमुई में हम जवानी के वक्त पर आए हैं और जब हम बूढ़े हो जाएंगे तब तक जमुई में रहेंगे। और इसके बाद चर्चा चलने लगी कि चिराग पासवान जमुई से ही चुनाव लड़ेंगे। अब इसके पीछे की कई सारी कहानियां निकलकर सामने आ रही हैं। कहा जा रहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, गृह मंत्री अमित शाह, तमाम लोग चाहते थे कि चिराग पासवान जमुई से चुनाव लड़ते हैं तो जमुई से ही लड़े। वो नहीं चाहते थे कि चाचा और भतीजा में लड़ाई हो और लड़ाई हो तो उसका नुकसान जो एनडीए है उसको उठाना पड़े। और यही कहानी आगे हम आपको सुनाएंगे। बाकी नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी ने चिराग पासवान और उनके चाचा पशुपति पारस को एनडीए में शामिल किया। शामिल करने के बाद बात जब सीट बंटवारे पर पहुंची तो कहा गया कि भारतीय जनता पार्टी चिराग पासवान के लिए कोई अलग व्यवस्था और चाचा पशुपति पारस के लिए अलग व्यवस्था नहीं करेगी, बल्कि भारतीय जनता पार्टी का जो फॉर्मूला है वो फॉर्मूला बड़ा क्लियर सा है कि हम आपको उतना ही सीट देंगे जितना हमने आपको 2019 के लोकसभा के चुनाव के वक्त में दिया था। अब होगा क्या, तो जितना सीट हमने आपको दिया था उसी सीट में से आधा आधा बटेगा आपके चाचा और आपके बीच में, आधा आधा या चाचा को जितना सीट देना होगा उसी सीट में से दिया जाएगा। अब इन तमाम चीजों को लेकर चर्चा चलती है, लेकिन तब तक चिराग पासवान लगातार दावा करते हैं कि हाजीपुर लोकसभा सीट हमारा है, हमारे पिता की विरासत है। लगातार स्वर्गीय रामविलास पासवान के उन तमाम वीडियो को डाला जाता है जिस वीडियो में रामविलास पासवान कहते हैं कि हमने चिराग को कहा कि हाजीपुर से चुनाव लड़ जाओ, और उस वीडियो को डालकर बताया जाता है कि देखिए जो रामविलास पासवान है वो चाहते थे कि उनका बेटा हाजीपुर से चुनाव लड़े। अब जब चिराग पासवान जमुई में जाते हैं और जमुई में जाकर कहते हैं कि हम जवानी में आए हैं, बुढ़ापे तक रहेंगे, तब कहा जाता है कि शायद समझौता हो गया। अब समझौता कैसे हुआ, तो इसके पीछे की कहानी कही जा रही है कि भारतीय जनता पार्टी का दबाव था। भारतीय जनता पार्टी नहीं चाहती थी कि चुनाव के वक्त पर जाकर किसी प्रकार का कोई लफड़ा हो, क्योंकि बीजेपी को पता था कि चाहे चिराग पासवान और चाचा पशुपति पारस आपस में लड़े, लेकिन इसका नुकसान होने वाला है एनडीए को।
और एनडीए जानती है, बीजेपी जानती है कि इस वक्त पर आरजेडी और जेडीयू का गठजोड़ इतना मजबूत है कि अगर थोड़ा सा भी हम कमजोर पड़े तो बिहार का लोकसभा का चुनाव हाथ से निकल जाएगा। 40 लोकसभा का सीट जो है, अगर वहां पर थोड़ी सी कोई गड़बड़ी हुई तो पूरा का पूरा सीट हाथ से निकल सकता है, क्योंकि सामाजिक तौर पर जो समीकरण है वो हमारे पक्ष में नहीं है। अब फिलहाल कहा जा रहा है कि चिराग पासवान को तैयार कर लिया गया, उन्होंने नरेंद्र मोदी और अमित शाह की बात को मान लिया और बात को मानकर उन्होंने फैसला कर लिया कि हम हाजीपुर लोकसभा सीट को छोड़ेंगे और हम जमुई से लगातार दो बार सांसद बने हैं और तीसरी बार सांसद बनने के लिए मैदान में उतरेंगे। जमुई का अगर आप समीकरण देखेंगे तो जमुई से चिराग पासवान के हटने की कहानी कही जा रही थी कि वहां का समीकरण जो है, अगर वहां पर आरजेडी लड़ती है, जेडीयू साथ रहती है, तो समीकरण वहां का ऐसा होगा जो चिराग पासवान के लिए दिक्कत पैदा कर देगा। अगर चिराग पासवान वहां पर इस बार लड़ते भी हैं तो उनको अपना पूरा दम लगाना होगा और भारतीय जनता पार्टी ने भरोसा दिया है कि जमुई हम आपको किसी कीमत पर जिताएंगे। बाकी अब आगे देखते रहिए कि राजनीतिक तौर पर और क्या कुछ खबर और क्या कुछ जानकारी निकलकर सामने आती है। जो भी जानकारी, जो भी अपडेट आएगा, सब कुछ आप तक पहुंचाएंगे। तमाम खबरों के लिए हमारे साथ बने रहिएगा। कैमरे के विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।